Hello friends, swagat है एक बार फिर से आप सबों का jazba study point में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को वैदिक गणित का एक बहुत ही महत्वपूर्ण Formula बताने वाला हूं। ये Formula ऐसा है कि यदि आप इस Formula को अगर आप याद कर लेते हैं, आप समझ लेते हैं, तो आपका गणित का जो कैलकुलेशन का जो स्पीड है काफ़ी तेज़ हो जाएगा, कैलकुलेटर से भी तेज़ हो जाएगा, कैलकुलेटर भी फेल हो जाएगा इस ट्रिक के आगे। तो आप सभी को ये सूत्र ज़रूर याद रखने चाहिए। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों सब मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस वीडियो में कि यदि आपको एक नौ डबल नौ ट्रिपल नौ या चार नौ से गुना करने के लिए दे दिया जाए तो आपको गुना करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, कुछ नियम को याद रखना है। जैसे कि अब यहाँ पर हम अंक लिखते हैं, जैसे अठहत्तर में हम हमें अगर गुना करने के लिए दे दिया जाए निन्यानवे से, तो आपको इसमें गुना करने की आवश्यकता नहीं है। बस क्या करना है आपको कि एक अंक कम कर देना है, तो कितना हो जाएगा, सतहत्तर हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है कि ये जो नौ बच रहा है इसको घटा देना है। नौ में सात घटेगा तो दो, फिर नौ में सात घटेगा तो दो। आप देख सकते हैं बिना गुना किए हमारा गुणनफल आ गया। उसके बाद हमारा अगला एग्जाम्पल है, जैसे कि हम तीन अंक का ले लेते हैं अंक। अब देखिए तीन सौ सतासी में नौ सौ निन्यानवे से गुना करना है तो आपको गुना करने की आवश्यकता नहीं है। बार बार आपको आपको क्या करना है कि पहले इसमें एक अंक कम करना है, तो तीन सौ सतासी में से एक अंक कम कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तीन सौ छियासी हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि अब घटाना है, नौ में से तीन घटेगा तो फिर छः, फिर नौ में से आठ घटेगा तो एक, फिर नौ में से छः घटेगा तो कितना आ जाएगा, तीन। तो आप देख सकते हैं बिना गुना किए ही काफ़ी आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। अब हम अगला एग्जाम्पल ले लेते हैं चार अंक वाला। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें हमें चार गो नौ से गुना करना है। आप गुना कीजिएगा साधारण तरीका से, समय ज़्यादा लगेगा। आपको बिना साधारण तरीके से गुना करना है तो देखिए सबसे पहले आपको आपको क्या करना है, यहाँ पर आठ हज़ार सात सौ नवासी दिया है तो आपको क्या करना है कि एक अंक कम करना है। तो एक अंक कम कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, आठ हज़ार सात सौ अठासी आ जाएगा। उसके बाद आपको घटाते चलना है। देखिए नौ में से आठ घटेगा तो एक, फिर नौ में से सात घटेगा तो दो, फिर नौ में से आठ घटेगा तो एक, और फिर नौ में से आठ घटेगा तो एक। तो आप देख सकते हैं काफ़ी आसानी से ऐसे प्रश्नों को आप आसानी से बिना गुना किए डायरेक्ट कर सकते हैं। अब आइए दोस्तों हम अगला ट्रिक ले लेते हैं। जैसे अब अगला संख्या दिया रहेगा, जैसे कि अब सैंतीस में गुना करना है, देखिए यहाँ पर तीन गुनाओं से गुना करना है। तो अब देखिए इसको गुना करने में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर दो अंक का जोड़ा बना लेना है, इधर भी दो अंक का जोड़ा बना लेना है। अब इसको गुना करके लिखने के लिए सबसे पहले वही उपाय करना है। सैंतीस में से एक कम कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर देखिए दो गो नौ छोड़कर क्या बच रहा है, एक गो नौ बच रहा है ना, तो एक गो नौ को यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। आप उसके बाद क्या करना है, आपको इसको घटाना है। जैसे नौ में से तीन घटेगा तो छः, फिर नौ में से छः घटेगा तो कितना आ जाएगा, तीन। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बिना गुना किए ही हमारा मान निकल गया। अब हम दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि आप अब यहाँ पर दिया गया है आठ सौ अठहत्तर, आपको गुना करना है इसमें जैसे कि चार गो नौ से, तो आपको गुना करने की आवश्यकता नहीं। सबसे पहले तो आप एक अंक कम करके लिख दीजिए, कितना हो जाएगा, आठ सौ सतहत्तर हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसमें तीन अंक है तो तीन अंक को यहाँ से छोड़ दीजिए, एक नौ बच रहा है ना, तो एक नौ को यहाँ उतार दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, बाकी जो अंक बच गया इसको घटाना है। जैसे नौ में से आठ घटेगा तो एक, फिर नौ में से सात घटेगा तो दो, फिर नौ में से सात घटेगा तो कितना आ जाएगा दो। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बिना गुना किए ही हमारा मान निकल गया। अब दोस्तों हम अगले अंक की बात कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर चार अंक है और यहाँ पर तीन नौ है, तो आप इसको ऐसे गुना मत कीजिएगा, ऐसे गुना कीजिएगा तो गलती हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर जितना भी अंक दिया गया है आपको क्या करना है कि इस अंक को उतार देना है। जैसे हम इस अंक को यहाँ पर उतार देते हैं, अठहत्तर अठहत्तर दो बार है, इसको आप उतार दीजिए। अब उसके बाद कितना नौ है, तीन गो नौ है, तो तीन गो जीरो आप यहाँ पर बैठा दीजिए। उसके बाद आप क्या कीजिए कि जो ये संख्या दिया गया है इसको आप घटा दीजिए। जैसे यहाँ पर हम लिखेंगे अठहत्तर अठहत्तर, तो बिना गुना के हमारा गुणनफल आ जाएगा। जैसे दस में से आठ घटेगा तो दो, यहाँ पर नौ में सात घटेगा तो दो, नौ में से आठ घटेगा तो एक, यहाँ पर सात एक, सात में सात घटेगा तो जीरो, यहाँ पर सात आठ सात। तो आप देख सकते हैं बिना गुना किए ही हमारा मान निकल गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में जै-, जैसे कि आपने देखा कि किसी भी संख्या में यदि एक नौ, डबल नौ, ट्रिपल नौ या चार नौ से गुना करना हो, कितनी आसान तरीके से बिना कैलकुलेटर के भी आप सॉल्व कर सकते हैं। और ये सीखना बेहद ज़रूरी है क्योंकि गणित के जब आप प्रश्न सॉल्व करते हैं तो ऐसे सीखना आना चाहिए। और दोस्तों यदि आप इस ट्रिक को याद रखते हैं तो आपको गणित के सवाल को सॉल्व करने में काफ़ी हेल्प, हेल्प मिलेगा। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों इस वीडियो में मैंने गुना करने का जो शॉर्टकट तरीक-, तरीका बताया हूं आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।